हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज के क्लास में। आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करेंगे वो PG सेमेस्टर थ्री के स्टूडेंट्स के लिए है। और पीजी थ्री में जो एक पेपर है हमारा, पेपर नाइन्थ, जो Research Methodology का पेपर है, उसके अंतर्गत जो है टेक्निक्स ऑफ टेक्निक्स ऑफ जो रिसर्च है, उसके अंतर्गत बहुत सारे टेक्निक्स के बारे में हमें पढ़ना है, जो मैंने अपने लास्ट क्लास में भी मैंने टेक्निक्स के बारे में पढ़ाया था, उसकी विशेषताओं के बारे में, उसके प्रकार के बारे में। उसमें से जो एक टेक्निक है Observation, उस पर चर्चा आज हम लोग करेंगे। देखिए, Observation का मतलब क्या है? निरीक्षण। निरीक्षण मतलब देखना, मतलब कि हमारे जो ज्ञानेंद्रियां जो होती हैं इसमें सहायक होती हैं, और उसमें भी जो हमारी आँखें होती हैं वो उनका जो रोल होता है इसमें बहुत इम्पोर्टेंट होता है। और सामाजिक शोध में जब हम शोध करते हैं तो उसमें जो टेक्निक्स हैं, डाटा कलेक्शन करने के जो टेक्निक्स हैं, उनका बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है हमारे शोध को पूर्ण करने में, उनको व्यवहारिकता प्रदान करने में, क्योंकि हमारे जो डाटा कलेक्शन करने के जो तकनीक हैं उनके माध्यम से ही जो हमारा हमारा जो शोध कार्य है वो सही ढंग से हो सकता है या उसको सही ढंग से पूरा किया जा सकता है। तो इसमें बहुत सामाजिक शोध में कुछ जो है विधियों विधियाँ बताई गई हैं, टेक्निक्स बताए गए हैं, प्रविधियाँ बताई गई हैं डेटा कलेक्शन करने के लिए। तो उनमें से ही एक जो महत्वपूर्ण प्रविधि है वो है Observation, जिसे हम निरीक्षण कहते हैं। तो निरीक्षण शब्द जो है, निरीक्षण जो शब्द है वह अंग्रेजी भाषा के Observation का पर्यायवाची है, जिसका अर्थ होता है देखना या अवलोकन करना या निरीक्षण करना। किंतु सामाजिक अनुसंधान की एक व्यवस्थित पद्धति के रूप में निरीक्षण का एक अपना ही पृथक अर्थ होता है। यदि संक्षेप में कहा जाए तो निरीक्षण का अर्थ है कार्य कारण कार्य कारण अथवा पारस्परिक संबंधों को जानने के लिए स्वाभाविक रूप से जटिल होने वाली घटनाओं का सूक्ष्म अध्ययन करना। मतलब ये है कि हम किसी भी चीज़ को जो है देखकर या अनुभव कर कर कुछ निष्कर्ष निकालते हैं, लेकिन सामाजिक शोध के अंतर्गत जब हम इस उद्देश्य से देखते हैं किसी चीज़ को कि उसके करण कारण संबंध को का पता लग सके और उनके आपस में जो उनके रिलेशंस हैं उनका पता लग जाए, तो उस दृष्टिकोण से देखना जो होता है सामाजिक शोध के अंतर्गत जो है निरीक्षण कहलाता है। निरीक्षण के बारे में प्रोफेसर सी ए मोजर ने कहा है कि ठोस अर्थ में निरीक्षण में कानों तथा वाणी की अपेक्षा आँखों के प्रयोग की स्वतंत्रता है। ऑक्सफोर्ड कंसाइन शब्दकोश में निरीक्षण की परिभाषा जो बताई गई है वह है घटनाएं, कार्य कारण अथवा पारस्परिक संबंधों के संबंध के संबंध जिस रूप से वे उपस्थित होते हैं का निरीक्षण एवं वर्णन करना। ये ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के आधार पे ये परिभाषाएं बताई गई हैं। तो इस प्रकार जो है इन परिभाषाओं से यह स्पष्ट होता है कि निरीक्षण प्रविधि जो है, प्रविधि प्राथमिक सामग्री के संग्रहण की प्रत्यक्ष प्रविधि है। मतलब प्राइमरी डाटा डाटा कलेक्शन करने का जो है ये एक डायरेक्ट मेथड्स है, मेथोलॉजी मेथड्स है। इसके अंतर्गत हम जो है वो डायरेक्ट वे में जो है वो अपने पद्धतियों का संग्रह करते हैं। निरीक्षण का तात्पर्य उस प्रविधि से है जिसमें नेत्रों द्वारा जीवन नवीन अथवा जिसमें नेत्रों द्वारा नवीन अथवा प्रारंभिक तथ्यों का विचार पूर्वक संकलन किया जाता हो। साथ ही इस प्रविधि में अनुसंधानकर्ता अध्ययन के अंतर्गत आए समूह के दैनिक जीवन में भाग लेते हैं, लेते हुए अथवा उससे दूर बैठकर उनके सामाजिक एवं व्यक्तिगत व्यवहारों को, व्यवहारों का अपने ज्ञानेंद्रियों द्वारा निरीक्षण करते हैं।
तो ये थी इसकी डिफिनीशंस या इसका मीनिंग जो हमने आपको बताया कि किस तरह से जब हम किसी चीज़ को सामाजिक शोध के दृष्टिकोण से, उसके महत्व के दृष्टिकोण से देखते हैं तो वो जो है वो सामाजिक शोध जो है वो कहलाती है। और इसके, इसमें हम उसमें करण कारण संबंध जो है वह भी ढूँढने और देखने का प्रयास करते हैं। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जो ये चीज़ होती है इसमें इसमें हमारी ज्ञानेंद्रियाँ जो होती हैं वो पार्टिसिपेट करती हैं, भाग लेती हैं और उनके द्वारा ये जो किया जाता है। और उनमें भी सबसे ज़्यादा जो होता है वो आँखों के द्वारा जो है वो हम इनको इनका निरीक्षण करते हैं। इसके बाद हम निरीक्षण की जो है विशेषताएँ क्या है उनका अध्ययन करेंगे कि निरीक्षण की विशेषताएँ क्या होती हैं। तो विभिन्न विद्वानों ने इसकी बहुत सारी विशेषताएँ बतलाई हैं, जो कुछ प्रमुख विशेषताएँ हैं उनकी हम लोग चर्चा करेंगे। तो पहली जो इसकी विशेषता है वह यह है कि यह मानवीय इंद्रियों का पूर्ण उपयोग करता है। मतलब मानवीय जो है full use of human sense, मानवीय ज्ञानेंद्रियों का पूर्ण उपयोग पहला है। इसमें क्या होता है कि निरीक्षण प्रविधि में मानवीय ज्ञानेंद्रियों का पूर्ण रूप से उपयोग किया जाता है। निरीक्षण में हम कानों एवं वाक्य शक्ति का भी प्रयोग कर सक, करते हैं, परंतु इसका उपयोग जो है वो अपेक्षाकृत कम होता है, जिसमें विशेषकर नेत्रों के प्रयोग पर अधिक महत्व दिया जाता है। निरीक्षणकर्ता जो कुछ भी देखता है वह उसे डेटा के रूप में संकलित कर लेता है या लिख लेता है। तो ये जो है इसमें मानवीय जो सेंस हैं, मानवीय जो ज्ञानेंद्रियाँ हैं, उनका बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल होता है। और इसकी एक प्रमुख विशेषता होती है निरीक्षण की कि इसमें जो ज्ञानेंद्रियाँ हैं उनका उनका यूज़ किया जा सकता है या किया जाता है। दूसरी जो इसकी विशेषता होती है वह है कि उद्देश्यपूर्ण एवं सूक्ष्म अध्ययन जो है, इसमें हम लोग जो है इसकी विशेषता है कि इसमें हम जो है उद्देश्यपूर्ण और सूक्ष्म छोटी छोटी भी जानकारियाँ जो है वो हम हासिल कर सकते हैं या करते हैं। मतलब निरीक्षण प्रविधि में निरीक्षण सदैव ही उद्देश्यपूर्ण एवं सूक्ष्म होता है, मतलब उसका कोई ना कोई अपना उद्देश्य होता है। इस रूप में यह सामान्य निरीक्षण से भिन्न है। प्रत्येक मनुष्य हर समय सदैव ही कुछ न कुछ देखता है, परंतु वैज्ञानिक दृष्टिकोण से इसे निरीक्षण नहीं कहा जा सकता। निरीक्षण जो है निरीक्षण का तो एक विशेष उद्देश्य होता है और इसलिए वह अति सूक्ष्म एवं गहन भी होता है, क्योंकि इसका उद्देश्य है, अगर हम इसमें जो बारीकियों पर ध्यान नहीं देंगे तो हमारा जो शोध जो है वो उसमें वो सही नहीं हो सकता है, क्योंकि शोध जो है पूरा डाटा डाटा जो हम कलेक्शन करते हैं, प्रदत्त जो संग्रह करते हैं, उस पर निर्भर होता है। और वो संग्रह करने में भी कहीं अगर हम कोई गड़बड़ी कर देंगे, सही डाटा हम कलेक्शन नहीं करेंगे, तो जो हमारा निष्कर्ष है वो सही नहीं निकल सकता है या या उसमें बदलाव होने के चांसेस हो सकते हैं। तो इसलिए जो निरीक्षण की जो दूसरी जो महत्वपूर्ण विधि जो होती है वो ये होती है कि ये जो है उद्देश्यपूर्ण होता है और एकदम सूक्ष्म होता है। मतलब सूक्ष्म छोटी सी छोटी बातों बातों को जो है हम इसमें देखते हैं और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से हम इसको देखते हैं। अनेक प्रकार की जो है सामाजिक एवं सांस्कृतिक घटनाएँ जो होती हैं, जो सभी मनुष्यों के समक्ष घटित होती हैं, पर आश्चर्य है कि सामाजिक वैज्ञानिक उसे अपने अपने अलग अलग दृष्टिकोण से, कोई भी एक ही घटना है तो हर व्यक्ति जो है उसको अपने अपने ढंग से उसका निरीक्षण करता है, उसको देखता है कि उसमें और उसमें करण कारण संबंध स्थापित करने का प्रयास करता है। तो ये जो है इसकी दूसरी विशेषता है। तीसरी जो विशेषता है वह यह है कि यह प्रत्यक्ष अध्ययन होता है। इसमें क्या होता है, जो शोध करता है वो डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है और निरीक्षण में जो है वो भाग लेता, निरीक्षण के माध्यम से जो है वो जो भी घटनाएँ हैं या जिस चीज़ पर वह शोध कर रहा है वो उसमें डायरेक्ट इन्वॉल्व हो जाता है। मतलब कि है निरीक्षण, इसमें प्रत्यक्ष अध्ययन किया जाता है। अनुसंधानकर्ता जो है वह स्वयं ही अनुसंधान के क्षेत्र में जाता है और निरीक्षण करता है तथा आंकड़ों का संकलन करता है। तो यह जो होता है एकदम प्रत्यक्ष होता है। इसकी चौथी जो विशेषता बताई गई है तो वो विशेषता है कि इसमें पारस पारस्परिक एवं कार्य कारण संबंध का पता लगाया जाता है। पारस्परिक और कार्य कार्य कारण संबंध का, to know about the mutual and cause effect relationship जो है उसको हम लोग इसमें जज कर सकते हैं। इसका क्या मतलब होता है, जैसे कि निरीक्षण प्रविधि जो है कि एक अन्य महत्वपूर्ण विशेषता जो होती है है कि उद्देश्य जो इसका होता है पारस्परिक एवं का, कार्य कारण संबंध जो है उनको मालूम करना होता है। उद्देश्य क्या है कि उनके बीच जो घटनाएँ हैं या जो इसका हम अध्ययन कर रहे हैं तो उनके उनके उनमें क्या संबंध है, क्या रिलेशन है, उसको हम जानने की कोशिश जो है वो करते हैं। किसी भी प्रकार के गहन गहन या उद्देश्यपूर्ण निरीक्षण को ही हम निरीक्षण कह सकते हैं, परंतु वैज्ञानिक पद्धति के रूप में इसका उद्देश्य कार्य कारण संबंध का पता लगाना है, कॉज एंड इफेक्ट का पता लगाना होता है। तो ये उसकी चौथी विशेषता थी। इसकी पांचवी जो विशेषता है वह यह है कि सामूहिक व्यवहार का अध्ययन होता है। इसमें हम सामूहिक रूप से जो है व्यक्तियों के व्यवहारों का, संस्थाओं का या या जहाँ हम डेटा कलेक्शन करने जा रहे हैं जिससे संबंधित, तो वहाँ में हम सामूहिक जो है वो उनके व्यवहार का सामूहिक अध्ययन कर सकते हैं। इसका क्या मतलब है कि इस विधि का प्रयोग सामूहिक व्यवहार के अध्ययन के लिए किया जाता है। वैयक्तिक व्यवहार की जिस प्रकार सबसे अच्छी प्रविधि वैयक्तिक अध्ययन है, जो वैयक्तिक अध्ययन है, केस स्टडी जिसको बोलते हैं, उसी प्रकार सामूहिक व्यवहार के अध्ययन के लिए जो सबसे उत्तम जो प्रविधि है वो क्या है, निरीक्षण है। वो निरीक्षण प्रविधि है, क्योंकि इसमें हम सामूहिक रूप से अध्ययन कर सकते हैं। जैसे कि व्यक्तिक अध्ययन जो है वो व्यक्तिक जो आपका अध्ययन के अंतर्गत आता है, जिस जिसको केस स्टडी कहते हैं, पर्टिकुलर किसी केस के बारे में पढ़ना, पर्टिकुलर किसी व्यक्ति के के बारे में जानना। लेकिन इसमें क्या है, बहुत सारे लोग लोगों के व्यवहार का अध्ययन जो है हम इस निरीक्षण प्रविधि जो है, टेक्निक जो है, इसके माध्यम से कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे जो निरीक्षण जो है वो इसके प्रकार कितने हैं या कितने तरह की होती हैं। मैंने अपने लास्ट क्लास में ही बताया था कि हमें अपने कोर्स में इन सब प्रविधियों को, जिसकी प्रविधियों की मैं हमने चर्चा की थी, उनको अलग-अलग जो है वो हमें अपने चैप्टर के अंतर्गत पढ़ना है। और हमें इसी उसी के तहत हम ये Observation जो चैप्टर है, जो निरीक्षण जो हमारा है पद्धति है, जो निरीक्षण सॉरी विधि है, उसके उसको हाँ अध्ययन हम लोग कर रहे हैं। तो जो निरीक्षण प्रविधि है वह कितने प्रकार की होती है, कितने तरह की होती है, इसकी चर्चा हम करेंगे अब। तो निरीक्षण जो है वह मुख्यतः जो है वह छः तरह की होती है, छः तरह की होती है। और विशेषकर हमको जो अपने इस, इसमें स्टडी करना है हमारे सिलेबस में, उसमें हमको सहभागी और असहभागी जो है उसका अध्ययन करना है। तो पहले हम जानते हैं कि ये निरीक्षण जो है वो कितने प्रकार की होती हैं, और उसके बाद हम लोग जो है वो इन दो जो निरीक्षण की विधियां हैं, जो सर्वाधिक प्रचलन प्रचलित विधियां हैं जिनका उपयोग ज़्यादातर होता है, उसका अध्ययन हम फिर डिटेल्स में करेंगे। तो जो पहली जो इसका प्रकार है, निरीक्षण जो पद्धति है, प्रविधि है, निरीक्षण Observation जो है उसके जो प्रकार है, उसमें पहला जो इसका प्रकार है वह यह है नियंत्रित निरीक्षण, मीन्स अनकंट्रोल्ड, अनियंत्रित निरीक्षण, मतलब अनकंट्रोल्ड Observation पहला। दूसरा है नियंत्रित निरीक्षण मतलब कंट्रोल्ड Observation. तीसरा जो है वह है सहभागी निरीक्षण, पार्टिसिपेंट Observation. और चौथा जो है वह है असहभागी निरीक्षण मतलब नॉन पार्टिसिपेंट Observation. और पांचवा जो है वह है अर्ध सहभागी निरीक्षण, क्वासी पार्टिसिपेंट Observation. और लास्ट जो है वो है सामूहिक निरीक्षण, मास Observation. तो ये छह तरह की छह प्रकार हैं निरीक्षण के। अब हम इन छह प्रकारों में से जो दो बहुत ही महत्वपूर्ण जो इस प्रकार हैं, सहभागी और असहभागी निरीक्षण, उनका अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले हम सहभागी जो निरीक्षण है उसके बारे में चर्चा करते हैं कि यह क्या है। और पिछले क्लास में मैंने थोड़ा बहुत इसके बारे में बताया भी था, लेकिन इसमें हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो सहभागी यानी कि पार्टिसिपेंट Observation, सहभागी मतलब एक दूसरे का मदद करना, सहभागी मतलब पार्टिसिपेंट, उसमें भाग लेना। तो सहभागी निरीक्षण शब्द का प्रयोग जो है सबसे पहले लिंडमैन ने अपनी लिंडमैन की जो एक पुस्तक प्रकाशित हुई थी 1924 में, सोशल डिस्कवरी, इनकी एक पुस्तक प्रकाशित हुई थी सोशल डिस्कवरी नामक पुस्तक में किया था। मतलब सहभागी निरीक्षण का जो प्रयोग था सबसे पहले उन्होंने श्री लिंडमैन ने 1924 में प्रकाशित अपनी जो उनकी पुस्तक थी सोशल डिस्कवरी नामक पुस्तक में किया था। एक्चुअली इससे पहले भी इस प्रविधि का जो है वो प्रयोग होता था, लेकिन जो प्रोफेसर लिंडमैन ने है अपनी आ, पुस्तक में जो है सहभागी निरीक्षण के पक्ष में मतलब पहली बार उसमें बताने का प्रयास किया गया है। अब है कि ये सहभागी जो है निरीक्षण जो है वो क्या होता है, क्या इसका मतलब है, पार्टिसिपेंट Observation से हम क्या समझते हैं। तो वो जो इसका अर्थ है कि सहभागी निरीक्षण जो है इस इस प्रकार के निरीक्षण में निरीक्षणकर्ता जो होता है उस समूह का जो है उस समूह का जिसका वे अध्ययन करता है उसका जो है अध्ययन करता है, जाकर उसके साथ बस जाता है, उस समूह का जो है वो हिस्सा बन जाता है, उस समूह की सारी क्रियाओं में भाग लेता है, भागीदार रहता है और उसके साथ साथ रहकर निरीक्षण करता है। जैसा कि कोई भी व्यक्ति जो है जो भी शोध करता है वो जिस भी संबंधित जो ग्रुप है, जैसे मान लीजिए कि किसी कोई शोध करता है और उसने किसी खास जो है जैसे कि मुंडास जो जनजाति है उस पर ही शोध करना चाहता है, तो वो क्या करेगा, इस निरीक्षण के अंतर्गत वह उस समुदाय का जो है वो हिस्सा बन जाता है। उसके हिस्सा बनकर और उसके जितने भी उन उनके समुदाय में जो रीति रिवाज, कल्चर, उत्सव जो होते हैं उन सब में पार्टिसिपेट करता है और वहाँ रहकर उनके साथ साथ रहकर कुछ दिन तक रहता है और उनके बारे में सब कुछ जो है वो सारी जो जो सूचनाएँ जो है वो एकत्रित करता है और इसी इसे ही जो है वो सहभागी जो है वो निरीक्षण जो है कहा जाता है। अब है कि सहभागी निरीक्षण जो है इसके मेरिट्स क्या हैं, गुण क्या हैं, ये था सहभागी निरीक्षण। अब इसके बाद है कि इसके मेरिट्स क्या हैं, गुण क्या हैं। आखिर हम सहभागी जो है, क्योंकि देखिए इसके साथ बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी आएंगे। हम कोई भी व्यक्ति जो है अपने ग्रुप का हिस्सा, हम अगर उसके ग्रुप से बिलोंग नहीं करते हैं तो जल्दी नहीं होता है, तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। लेकिन सामाजिक अनुसंधान में इससे जो है एक्चुअल डाटा जो है वो कलेक्शन कलेक्शन करने में वास्तविक जानकारी प्राप्त करने का एक एक, एक बहुत ही अच्छा माध्यम है। क्योंकि शुरू शुरू में कोई भी व्यक्ति जो उसका हिस्सा बनता है उस समुदाय का, तो उसको एक्सेप्ट नहीं करते वो लोग, वो अपनी जानकारी क्यों देंगे किसी बाहरी लोगों को, तो इस तरह की समस्या आती है। लेकिन धीरे धीरे जो है वो व्यक्ति जो है उस समुदाय का जो है वो हिस्सा बन जाता है और अपने शोध कार्य को पूरा करता है। इस निरीक्षण से बहुत सारे डाटा कलेक्शन करके वह हिस्सा बन सकता है। तो इस तरह से हम जो इस निरीक्षण के अंतर्गत हम देखते हैं कि व्यक्ति जो है या अनुसंधानकर्ता जो है, जो वो क्षेत्र है, अनुसंधान का जो क्षेत्र है, उस क्षेत्र का हिस्सा बनकर जो है वो अपने प्रदत्तों का संकलन करता है। अब है कि असहभागी निरीक्षण जो है उसके गुण क्या हैं, उसके मेरिट्स क्या हैं। तो उसका जो सबसे पहला जो जो मेरिट है, पहला जो गुण है वो ये है कि इसमें प्रत्यक्ष अध्ययन किया जाता है। प्रत्यक्ष अध्ययन का क्या मतलब, डायरेक्ट स्टडी। मतलब क्या है कि सहभागी निरीक्षण में जो होता है, सहभागी निरीक्षण जो प्रविधि है, इसमें क्या होता है, इसका इसकी जो मुख्य विशेषता ये होती है कि ये सामाजिक परिस्थितियों का प्रत्यक्ष अध्ययन जो है इसमें संभव हो जाता है। इस प्रविधि में जैसा कि पहले भी मैंने बताया कि उस जो अनुसंधान क्षेत्र है उसका हिस्सा बनकर जो है जो निरीक्षण करता है वह प्रदत्तों का संकलन करता है। तो इस तरह से इसमें व्यक्ति जो है डायरेक्ट इन्वॉल्व होकर सूचनाओं को एकत्रित करने का काम कर सकता है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट इसकी इसका गुण है वो है कि इसमें जो गहन अध्ययन मतलब डीप नॉलेज जो है, डीप अध्ययन इसका हम कर सकते हैं और सूक्ष्म अध्ययन भी कर सकते हैं। तो मतलब कैसे करेंगे? जो सहभागी जो अवलोकन होता है, सॉरी सहभागी जो निरीक्षण होता है, इसके अंतर्गत जो है वो निरीक्षणकर्ता जो है को समस्या का अति गहन और सूक्ष्म अध्ययन करने का एक अच्छा अवसर मिल जाता है। तो कैसे कर पाता है? देखिए, कोई भी जो अनुसंधान का क्षेत्र है, तो अगर हम उनके बारे में जानना चाहते हैं तो अगर हम किसी से पूछेंगे तो बहुत सारा चीज़ है कि वो नहीं भी बताएंगे। लेकिन अगर हम खुद ही उसका हिस्सा बन गए, उनको ये विश्वास दिला रहे हैं, दिला दिए कि नहीं, हम जो आपसे सूचनाएं ले रहे हैं वो उस, उसका का यूज जो है आपकी भलाई के लिए हो सकता है, समाज की भलाई के लिए हो सकता है, या हम जो हैं वो आपसे अलग नहीं हैं, अपनत्व का जो है उसको फीलिंग उसको हमसे मिलेगा, तो वो जो है जो जो है बहुत सारी जो अंदर की बातें हैं, बहुत सारे चीज़ ऐसे फैक्ट्स हैं जिसको हम वास्तविक रूप में हम नहीं देख पाते, क्योंकि जनरली उनको छुपा दिया जाता है, उनको नहीं बताया जाता, उनको सामने प्रकाश में नहीं लाया जाता। तो हम जब उसका हिस्सा बन जाएंगे और उसके साथ उठेंगे, बैठेंगे, खाएंगे, रहेंगे, सोएंगे, हर उनके कल्चर में एक्टिविटी करेंगे, हर उत्सवों में भाग लेंगे, तो हम उनके बारे में काफ़ी डीप नॉलेज जो है वो प्राप्त कर सकते हैं और उसका सूक्ष्म छोटी छोटी बातों का जो है वो हम ध्यान रख सकते हैं और उन छोटी छोटी बातों का आ, को जो है से हम हम बहुत कुछ जो है वो जानकारी जो है वो हासिल कर सकते हैं इस निरीक्षण के माध्यम से। तो ये इसकी जो है वो दूसरी विशेषता थी सहभागी अवलोकन, सहभागी निरीक्षण की। इसकी जो तीसरी महत्वपूर्ण विशेषता है वह यह है कि इसका वास्तविक व्यवहार का अध्ययन होता है। इसमें जो है कुछ बनावटीपन नहीं होता है। जो एक्चुअल जो उसका बिहेवियर होता है व्यक्ति का या व्यक्ति का उस परिस्थितियों का में जो एक्चुअल चीज़ें होती हैं, चाहे वो व्यक्ति हो या समाज हो या जहाँ भी हम जो भी हमारा क्षेत्र है अध्ययन क्षेत्र, तो उसका हम वास्तविक जो है वो जांच कर पाते हैं। कैसे होता है इसमें? सहभागी जो है निरीक्षण जो प्रविधि में वास्तविक व्यवहार का अध्ययन का एक अच्छा अवसर प्राप्त होता है। इसका मुख्य कारण यह है कि एक बाहर से आए हुए अजनबी व्यक्ति को कोई भी जो है वो सूचना जो है सूचना या अपने जीवन के बारे में सारे रहस्य जो हैं वो नहीं बता देता। लेकिन साथ ही साथ वह जब जो भी सूचना देता है वह अधिकतर जो है वो जो इंफॉर्मेशन होता है वो गलत होता है, कृत्रिम होता है। लेकिन सहभागी निरीक्षण में क्या होता है कि इस प्रकार की कठिनाई नहीं आती है। अगर हम एग्जाम्पल अगर हम किसी से भी कोई चीज़ पूछने जाते हैं या बताते हैं तो ज़रूरी तो नहीं है कि वो जो है वो सच्ची चीज़ें ही हमें बताएगा। हो सकता है कि वह कुछ जो एक्चुअल चीज़ें हैं उसको छुपा के कुछ बनावटी बना के बना फॉर एग्जाम्पल, अगर हम जा रहे हैं डॉरी किसी कोई केसेस है उसका अध्ययन कर रहे हैं और वो हम संबंधित परिवार से मिलकर ज, मिल जाते हैं मिलने, तो मिलने जाएंगे तो हम पूछेंगे तो हो सकता है कि वो एक्चुअल डाटा जो है वो लोग छुपा रहे हैं, वो उसकी जानकारी सही ढंग से हमें नहीं दे पा रहे हैं, दे रहे हैं। तो इस तरह से क्या होता है, जब हम सहभागी निरीक्षण प्रविधि का को अपनाते हैं अपने शोध में, तो इससे चूँकि हमने पहले ही बताया कि इसमें पार्टिसिपेंट उस जो समुदाय है, वो जो क्षेत्र है अनुसंधान का, उसका हिस्सा बन जाता है। तो इससे क्या होता है, जो वास्तविक जो है, एक्चुअल जो फैक्ट्स है, एक्चुअल जो चीज़ें हैं, उसका हम अध्ययन कर पाते हैं और हम जो है छोटी सी छोटी बातों का जो है को भी जान पाते हैं। ये इसकी तीसरी जो है वो विशेषता है। जो चौथी विशेषता इसकी है वो यह है कि संग्रहित जो हम संग्रहित करते हैं सूचनाओं की, उसकी परीक्षा जो है वो हम कर पाते हैं, मतलब उसको जांच कर सकते हैं। जो भी हम लोग डाटा डेटा जो कलेक्शन करते हैं, संग्रहित करते हैं, उनका हम जांच भी कर सकते हैं। इसमें क्या है, सहभागी निरीक्षण द्वारा संग्रहित सूचनाओं के अधिक शुद्ध एवं विश्वसनीय होने की आशा होती है, क्योंकि इसकी शुद्धता की परीक्षा सदैव ही की जा सकती है। निरीक्षणकर्ता चूँकि निरीक्षणकर्ता चूँकि व्यक्तिगत रूप से समुदाय की विभिन्न परिस्थितियों का भा, में भाग लेता रहता है, अतः आकांक्षतः होने पर पुनः वैसी ही परिस्थितियां लाने पर उसकी जांच की जा सकती है। मतलब चूँकि इसमें हम जो शोध करता है वो उस उस समुदाय का हिस्सा बनकर जो है वो डेटा को कलेक्शन किया है, तो इसलिए हम जो भी सूचनाएं एकत्रित किए कर किए हैं वैसे ही फिर से माहौल में हम उन सूचनाओं की पुनः जो है वो जांच जो है वो कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है सूचनाओं का जो है परीक्षण करना जो है वो संभव हो पाता है या संभव हो जाता है। तो ये इसकी चौथी विशेषता थी सहभागी निरीक्षण की। अब है इसकी अगली विशेषता। तो अगली विशेषता इसकी है कि यह जो होता है बहुत ही सरल अध्ययन है, आसान, इजी स्टडी है। कैसे इजी है? तो जो सहभागी जो निरीक्षण है, निरीक्षण एक अध्ययन शर्त है, संबंधित व्यक्ति निरीक्षणकर्ता को निरीक्षण करने का अवसर प्रदान करे। मतलब जहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट है कि अगर व्यक्ति उसको अलाउ कर देता है निरीक्षणकर्ता को कि हाँ हम आपको सूचनाएं देंगे या आप इसका हिस्सा बन जाएं, तो बहुत आसानी से जो है हम बहुत सारी सूचनाओं को एकत्रित कर सकते हैं। तो ये कुछ विशेषताएं थी सहभागी निरीक्षण की। जैसा कि मैंने पहले बताया, सहभागी निरीक्षण वह प्रविधि है जिसके माध्यम से व्यक्ति या शोधकर्ता जो है वह जो है वो शोध संबंधित शोध क्षेत्र में या समुदाय का खुद हिस्सा बन जाता है और उसके रीति रिवाज, कल्चर, उत्सव या उसके सारे जो क्रियाकलाप जो हैं उनमें भाग लेता है और भाग लेकर सूचनाओं को एकत्रित करता है और करता है। और इसके, इसकी जो है जो विशेषताएं, इसकी बहुत सारी विशेषताएं बतलाई गई, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि इसकी विशेषताएं जैसे कि इसमें हम प्रत्यक्ष अध्ययन कर सकते हैं, उसके बाद हम छोटी सी छोटी सी बातों की जानकारी अध्ययन जानकारी ले सकते हैं, उसके बाद से इसमें रियल एक्चुअल जो है वो अध्ययन होता है और जो डाटा हम कलेक्शन करते हैं, जो भी प्रदत्त संग्रह करते हैं, उनकी पुनः जांच कर करना बहुत आसान होता है और इनकी ये बहुत ही इजी होता है। अगर कोई व्यक्ति तैयार हो जाता है अपने समुदाय का हिस्सा बनाने के लिए तो हम बहुत आसानी से बहुत सारी सूचनाओं को जो है वो एकत्रित कर सकते हैं इजी वे में। तो ये था इसकी विशेषताएं। अब हम लोग इसके सहभागी जो अवलोकन है, सहभागी जो अवलोकन या निरीक्षण है, इसको इसकी हम जो सीमाएं या दोष हैं, क्या इसके लिमिटेशंस हैं, इसकी चर्चा करेंगे। हमने विशेषताओं के बारे में देखा कि क्या विशेषताएं थी। अब इसकी, इसके लिमिटेशंस क्या हैं, इनकी, इनकी, इनका जो मेरिट्स डिमेरिट्स जो है वो क्या है, उसका अध्ययन करेंगे। तो इसका जो पहला जो डिमेरिट जो है वो यह है कि पूर्ण रूप से जो है सहभागिता जो है वो संभव नहीं है। जो फुल पार्टिसिपेशन जो है जिसकी बात हम लोग करते हैं तो वो जो है not possible, उसमें इसमें ये संभव नहीं है। क्योंकि देखिए कोई भी समुदाय जो है किसी भी बाहरी लोगों को, बाहरी को अपने समुदाय का अंग नहीं बनाता है। जो रियल में मतलब जो ये चीज़ है, जो व्यवहारिक है, जो बात यही है कि कोई भी अनजान व्यक्ति को जो है अपने समुदाय का या अपने घर का, अपने परिवार का या उस जगह का हिस्सा जो है वो जल्दी नहीं बनाता। तो इसलिए जो है, या अगर बना भी लेता है तो पूर्ण सहभागिता नहीं होती। कुछ मेंबर्स जो अपने पर्टिकुलर जो पर्सनल चीज़ें होती हैं वह उन चीज़ों की जानकारी जो है वो उन्हें नहीं देता। अगर वो हिस्सा बन भी गया तो उसको उसकी जानकारी नहीं लेना जो है इतना आसान नहीं होता है। तो ये जो है इसकी पहली जो है डिमेरिट है। दूसरी डिमेरिट है कि समूह के व्यवहार में परिवर्तन।
जो <coughs> इसमें बताया गया कि हम समूह का अध्ययन करते हैं तो समूह का जो व्यवहार जो है वो बदल सकता है, वो एक अस्थाई नहीं रह सकता, वो परिवर्तित होता रहता है। तो समूह का जो व्यवहार जो है, जैसे कि हमने कहा कि हमने आसानी से इसको जो सामूहिक जो अध्ययन है, निरीक्षण की प्रविधि जो है वो में सबसे अच्छी मतलब ये प्रविधि है अवलोकन निरीक्षण की पद्धति। इसके माध्यम से हम जो है मतलब समूह का अध्ययन कर सकते हैं। लेकिन समूह का जो व्यवहार जो है वो एक जैसा नहीं रहता। कभी-कभी जो क्या होता है, अनुसंधानकर्ता के कारण ही समूह के व्यक्तियों के व्यवहार में भी परिवर्तन हो जाता है। उदाहरण के लिए यदि अनुसंधानकर्ता जो है किसी स्कूल का अध्यापक या आ, किसी पंच जो पंचायत है उसका सरपंच चुन लिया जाए तो इस रूप में उसे उसके प्रति लोगों का व्यवहार अवश्य ही प्रभावित होता है और यह वास्तविक निरीक्षण नहीं कर पाएगा। मतलब अगर लोगों का का जो सोच है, जो समूह का जो सोच है, वो एक जैसा नहीं रह सकता है, वो जो है परिवर्तित होते रहता है। अगर व्यक्ति कोई टीचर है या कोई पंचायत का सदस्य है तो उसका समूह का व्यवहार उसके लिए अलग हो सकता है, बदल सकता है। तो दूसरी इसकी जो अवगुण है वह यह है कि इसमें समूह का जो व्यवहार का जो है वो मतलब अध्ययन जो करते हैं हम, उसमें परिवर्तन देखने को मिलता है। तीसरी जो इसकी डिमेरिट है या लिमिटेशंस है वो ये है कि जो अपरिचित जो मूल्य हैं के लाभ संभव नहीं है। मतलब अपरिचित जो मूल्य है उनका लाभ जो है वो संभव नहीं होता है। ये क्या है, इसमें होता है कि समाज की क्रियाओं में घनिष्ठ संपर्क भी कभी-कभी उनके सूक्ष्म निरीक्षण में बाधक हो जाती है, हो, हो बाधक हो जाती है या सिद्ध होती है, क्योंकि समूह के सदस्य के रूप में हम अनेक घटनाओं को यूं ही सामान्य समझकर छोड़ देते हैं। समूह से एक कदम अपरिचित होने पर हमको यहाँ वहाँ की प्रत्येक क्रिया नवीन एवं आकर्षक लगने लगती है। मतलब क्या होता है कि देखिए, जब हम हम किसी समुदाय का हिस्सा बनते हैं और हम हम उस हम एक्चुअल में उस संविधान से जुड़, उस जो समाज है उससे जुड़े हुए नहीं हैं, तो उसमें क्या है, बहुत सारी ऐसी घटनाएँ जो होती हैं, छोटे-छोटे जो मूल्य होते हैं, तो उनका अध्ययन नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि हमें पता ही नहीं होता है कि इसमें इसका क्या मतलब है, क्योंकि हम एक्चुअल में तो उस समुदाय या उस समाज का हिस्सा हम नहीं हैं, तो नहीं है तो हम उनको यूं ही जो है उसको छोड़ देते हैं। तो जो छोटी-छोटी जो बातें हैं, सूक्ष्म जो अध्ययन जो है वो संभव नहीं हो पाता है। स्पष्ट है कि सहभागी निरीक्षण में हमें अपरिचित मूल्य जो होते हैं, जिनका हमको पहले से कोई ज्ञान नहीं होता है, क्योंकि हम उसका उसका एक्चुअल हिस्सा नहीं है, इसकी वजह से हमें उस बात की का ज्ञान नहीं है, तो उस ज्ञान को जो है वो हम प्राप्त नहीं कर पाते हैं।
तो ये इसका जो है तीसरा लिमिटेशंस है। इसकी चौथा, इसकी चौथी जो लिमिटेशन या अवगुण जो है वह बताया गया है कि यह बहुत ज़्यादा अधिक जो है वो खर्चीली प्रणाली की है, मतलब काफ़ी एक्सपेंसिव मेथड है। इस, इसको करने में काफ़ी खर्च होते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है कि सहभागी सहभागी निरीक्षण प्रविधि अत्यधिक खर्चीली होती है, साथ ही अधिक समय खर्च करने वाली भी होती है। इसमें बहुत time taken and money taken दोनों होता है, क्योंकि अपना घर बार काम सब छोड़कर जो है आप उस समुदाय का, उसका हिस्सा, उस वर्ग का या उस जो जो इस परिस्थिति है उसका हिस्सा बनते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि जो वास्तव में निरीक्षणकर्ता इस संबंध में व्यय और समय की मात्रा का पहले से जो है वो कोई अनुमान उसको नहीं लगता। हो सकता है कि आपको आपको जो सूचनाएँ लेनी है वो दो दिन में मिल जाए, दो ही दिन वहाँ रहने से मिल जाए, लेकिन हो सकता है कि उस, वो सूचनाएँ प्राप्त करने में आपको महीनों लग जाए, लोग आपके साथ मिल ही नहीं पाएँ और आपको एक्चुअल सूचनाएँ नहीं दे पाएँ। और इस तरह से हम देखते हैं कि यह बहुत ज़्यादा खर्चीली होती है, क्योंकि उतने दिनों तक अपने घर, अपने काम को छोड़कर आप उस काम के लिए एक दूसरे समुदाय के साथ जो है वो रहते हैं और काम करते हैं। तो ये एक जो है ये कहा जाता है कि ये बहुत ज़्यादा जो है वो एक खर्चीली प्रणाली है। इसके बाद जो इसकी अगली जो डिमेरिट्स है या लिमिटेशंस है वह यह है कि इसमें वस्तुनिष्ठता जो है वो संभव नहीं है, ऑब्जेक्टिविटी जो है उसका अभाव होता है, मतलब पॉसिबल नहीं होता है। सहभागी निरीक्षण में वस्तुनिष्ठता जो है नहीं हो पाती है। समूह के सदस्य होने के नाते होने पर वह समूह से अपना भावात्मक जो है एकीकरण कर लेता है। एक निष्पक्ष दृष्टा के स्थान पर वह अपने को समूह का एक अंग मान मान लेता है और इस प्रकार उसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो है वो समाप्त हो जाता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो है वो समाप्त हो जाता है। साथ ही साथ वह अनेक घटनाओं का मूल्यांकन जो है करते समय अपना पक्षपात या पक्षपात जो है वो कर सकता है। इस स्थिति में वैज्ञानिक खोज के लिए अत्यंत हानिकारक ये हो सकता है। That means कि कि जो हम जब किसी समाज का हिस्सा बन के या जो शोध का क्षेत्र है उसका हिस्सा बनते हैं तो क्या होता है कि हमारा उनके साथ भावात्मक जो है लगाव हो जाता है। और इस तरह से क्या होता है, कभी-कभी हम उस लगाव के वजह से जो तथ्यों तथ्यों को जो है निष्पक्ष रूप से जो है उसकी उसको जज नहीं कर पाते हैं। वैज्ञानिक जो हमारा दृष्टिकोण है, वैज्ञानिक जो विश्लेषण है वो ठीक से नहीं कर पाते हैं। और इस तरह से जो हमारा शोध का जो उद्देश्य है, शोध जो वैज्ञानिक पद्धति के माध्यम से करने का जो ये उद्देश्य है कि हम अच्छे डाटे, डाटा जो है उसको सही ढंग से कलेक्ट करें, तो वो नहीं कर पाते हैं। क्योंकि जब हम हिस्सा बनते हैं तो किसी के साथ अगर आप दो दिन चार दिन रहिए तो ऑटोमेटिकली आपको जो है उसको उससे एक भावनात्मक लगाव हो जाता है और इस तरह से इसमें जो वस्तुनिष्ठता जो होती है जो है उसकी आ, कमी आ जाती है। व्यक्ति जो है वो वस्तुनिष्ठ ना होकर भावात्मक होकर जो है वो उसकी वस्तुनिष्ठता को खो देता है और वस्तुनिष्ठता जो है वो एक साइंटिफिक जो मेथड्स है उसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट उसका रोल होता है। तो इस तरह से हम जो है उसको जो वैज्ञानिक जो खोज है उसको ठीक से नहीं कर पाते। तो ये कुछ जो थे वो सहभागी जो निरीक्षण है उसके लिमिटेशंस या दोष थे। इसके बाद जो नेक्स्ट हम इसमें इसका पढ़ेंगे वो है असहभागी निरीक्षण। मैंने बताया था सहभागी के बारे में और दूसरा जो इसका जो निरीक्षण के प्रकार हैं उसमें जो इम्पोर्टेंट है जो हम लोगों को पढ़ना भी है वो है असहभागी निरीक्षण। जैसा कि सिंपली नाम से ही समझ में आ रहा है कि असहभागी मतलब जैसे कि हमने सहभागी में क्या पढ़ा कि उसमें व्यक्ति जो है वो हिस्सा बन के सहभागी बन के जो है वो अपनी खोज करता है, रिसर्च अपने समस्या का के समाधान के लिए तथ्यों का संकलन करता है, लेकिन इसमें उसके ठीक विपरीत होता है। तो सहभागी निरीक्षण भी अनियंत्रित निरीक्षण का ही एक प्रमुख रूप होता है, जो हमने बहुत सारे इसके पढ़े, नियंत्रित, अनियंत्रित, सहभागी, असहभागी, ये जो हम लोगों ने पढ़ा प्रकार, उसमें उसमें सहभागी निरीक्षण भी अनियंत्रित निरीक्षण का एक प्रमुख रूप स्वरूप है। इस प्रकार के निरीक्षण में अनुसंधानकर्ता समूह या समूह समुदाय का जिसका कि उसे अध्ययन करना है, निरीक्षण एक तटस्थ दृष्टा की भांति तटस्थ दृष्टा की भांति वैज्ञानिक भावना से करता है। इस प्रकार के निरीक्षण में निरीक्षणकर्ता समुदाय या समूह का ना तो अस्थायी सदस्य ही हो बनता है और ना ही उनकी क्रियाओं में भागीदारी बनता है। दूर से ही जो कुछ भी वह निरीक्षण करता है उसकी गहराई तक पहुँचने का प्रयास करता है। अनुसंधानकर्ता सामूहिक जीवन में स्वयं प्रवेश करके करने के बजाय उसके बाह्य पहलुओं को बाह्य पहलुओं का निरीक्षण करता है। इस प्रकार जो है यह निरीक्षण एवं यह निष्पक्ष एवं स्वतंत्र स्वतंत्रतापूर्वक अध्ययन जो है है इस प्रकार की प्रविधि की ये विशेषता है। तो इसमें हमने जैसा कि बताया कि सहभागी के ठीक विपरीत जो होता है, इसमें जो है निरीक्षणकर्ता जो होता है वह एकदम तटस्थ रहता है, क्योंकि उसमें कोई भावनात्मक लगाव नहीं होता है। वह ना ही तो उसका समूह होता है, ना ही तो अस्थायी उसका सदस्य होता है, तो इसलिए जो है वो, और ना ही उसके क्रियाकलापों में ही भागीदार निभाता है, तो इसलिए वह तटस्थ तटस्थ रहकर जो है वो किसी बात को सावधानी से देखने का सूक्ष्म निरीक्षण कर करता है। और दूसरा चीज़ है कि जो उसकी गहराई को दूर से ही देखता है। अनुसंधानकर्ता का जो है वो जो क्षेत्र है उसके बाह्य पहलुओं को जो है वो पहलुओं का निरीक्षण करता है और निष्पक्ष और स्वतंत्रता पूर्वक करता है। मतलब उसको किसी तरह का भावात्मक अटैचमेंट या इस तरह का कोई भी चीज़ नहीं होता है समुदाय से। वह निष्पक्ष और स्वतंत्र होकर जो है वो असहभागी जो निरीक्षण है उसके द्वारा ये करता है। अब है कि अब हम लोग देखेंगे कि असहभागी जो निरीक्षण है इसके लाभ क्या हैं, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, मेरिट्स क्या हैं। जो नॉन पार्टिसिपेंट्स जो Observation है इसका, इसके जो हैं जो मेरिट्स क्या हैं। तो इसके जो, इसका जो पहली जो है विशेषता है यह यह है कि असहभागी निरीक्षण में वस्तुनिष्ठता, असहभागी निरीक्षण में वस्तुनिष्ठता या यथार्थता, यथार्थता आने की अधिक संभावना होती है, क्योंकि इस प्रकार के निरीक्षण में अनुसंधानकर्ता जो है, अनुसंधानकर्ता जो है या जो निरीक्षण करता है, चूँकि अपने को समूह के कार्यों में बिल्कुल शामिल नहीं करता है, इसलिए पक्षपात होने की जो है वो संभावनाएं नहीं है। तो इसकी जो पहली विशेषता होती है कि यह जो है वो वस्तुनिष्ठता से संबंधित है और इसमें यथार्थता जो है, रियलिटीज़ जो है वो ज़्यादा होती है। दूसरी चीज़ उसकी विशेषता है वह यह है कि असहभागी निरीक्षण की दूसरी उपयोगिता जो है विश्वसनीय सूचनाओं की प्राप्ति की दृष्टि से है। प्रश्न पूछकर सूचनाओं का संग्रह करने में सूचनादाता द्वारा सत्य छिपा देने की देना जो है वो देने की संभावना रहती है, परंतु इस पद्धति में निरीक्षणकर्ता स्वयं ही सब कुछ देखता है और देखकर जो Observation करता है उसको लिखता है। तो इस तरह से जो है वो जो सूचनाओं को एकत्रित करने में जो है उसकी उपयोगिता जो है वो ज़्यादा होती है। तीसरा जो इसका गुण है वो है कि असहभागी निरीक्षण में निरीक्षणकर्ता को अधिक आदर एवं सहयोग भी मिलना संभव होता है। इसका मुख्य कारण यह है कि वह अप, अपना परिचय जब समूह के सदस्यों को देता है तो स्वतः ही समूह के सदस्य उसका आदर करने लगते हैं। तो मतलब कि निरीक्षणकर्ता जब किसी को बताइए कि हम रिसर्च करने आए हैं बन, आए हैं तो वो क्या है उसको मतलब आसानी से उसको सूचना दे दे देता है और बोलता है कि मतलब अपना परिचय देता है तो देता है। लेकिन दूसरी तरफ क्या है, जब हम हिस्सा बनने जाते हैं सहभागी में, तो वहाँ क्या होता है, पहले लोग आपको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। बहुत दिन तक काफ़ी प्रयास करने के बाद जब लोगों को यह विश्वास हो जाता है कि आप उन्हीं के बीच के हैं या उनकी भलाई के लिए ही कुछ करने वाले हैं, तभी वह कुछ इन्फॉर्मेशन देते हैं। और जब दूसरी तरफ जब जहाँ हम जाते हैं और कहते हैं कि हम एक रिसर्चर हैं और हम आए हैं इस सबको जानने, और तो वो जो है व्यक्ति जो है एक अलग भावना से आपको आपको अलग नज़रिए से देखता है और इस तरह से आपको वो सूचना देता है। और इसकी जो चौथी विशेषता है वो यह है कि सहभाग सहभागी जो निरीक्षण की अपेक्षा असहभागी निरीक्षण में कम से कम समय और कम धन की खर्च होती है, क्योंकि जब ज़रूरत है हम उस हम उस समुदाय के पास जाएंगे, निरीक्षण करेंगे और फिर वापस आ जाएंगे, मतलब उसका हिस्सा नहीं बनते। इसलिए हमें पता होता है कि हमें कब जाना है, कितना वहाँ टाइम देना है, सब कुछ पहले से निर्धारित होता है और उस आधार पे जो है वो समय और धन दोनों की बचत होती है। तो ये थे कुछ और सहभागी जो है निरीक्षण के कुछ जो मेरिट्स थे उसके बारे में था। अब है कि इसकी जो डिमेरिट्स हैं वो क्या हैं। तो इसके जो डिमेरिट्स हैं उसमें जो पहला जो इसका डिमेरिट है वो यह है कि असहभागी निरीक्षण में निरीक्षणकर्ता जो होता है कई घटनाओं एवं क्रियाओं का महत्व समझने में असफल हो जाता है, क्योंकि वह घटनाओं को अपने दृष्टिकोण से देखता है, ना कि भाग लेने वाले की दृष्टि से। इसलिए घटनाओं का वास्तविक महत्व जो है वो छिप जाता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि जब हम जाएं प्रदत्त के संग्रह के लिए तो वहाँ हम एक्चुअल डाटा उसी समय उससे संबंधित हमें मिल जाए। तो कभी-कभी क्या होता है, जो हमारा अपना जो समझ होता है, हमारा जो अपना दृष्टिकोण होता है उससे संबंधित उन चीज़ों को हम लिख देते हैं। तो ये इसका जो है इसमें उतनी मदद नहीं मिलती निरीक्षणकर्ता को जितना कि सहभागी में मिलती है। और सहभागी में जो है ये एक कमी के रूप में इसको देखा जाता है कि जो वास्तविक जो दृष्टिकोण जो है वो हम ठीक से नहीं समझ पाते। दूसरी जो इसकी डिमेरिट्स है वह यह है कि पूर्णतः विशुद्ध असहभागी निरीक्षण जो है वो जो पूर्णतः विशुद्ध असहभागी निरीक्षण संभव जो है असंभव भी है। मतलब पूरा तरह से असहभागी जो है विशुद्ध असहभागी जो निरीक्षण जो है वो असंभव भी है, हो नहीं सकता है, ऐसा माना गया मान मानते हैं कुछ विद्वान। प्रोफेसर गुड एंड हॉट ने कहा है हार्ट ने कहा है कि जैसे कि छात्र कहा है कि जैसे कि छात्र समझ सकते हैं विशुद्ध असहभागी निरीक्षण कठिन है। जैसे कि बहुत मुश्किल से हम जो है वो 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 जो है असहभागी जो निरीक्षण है वो कर सकते हैं। जब हम जाते हैं अपने क्षेत्र में, उस क्षेत्र में संग्रह करने के लिए, तो हम इसके महत्व को समझ सकते हैं। जो तीसरी इसकी इसका इसकी जो कमियां है कि एक अजनबी व्यक्ति के प्रति समुदाय वाले पर संदेह संदेहप्रद होना भी स्वाभाविक है। मतलब बहुत बार ऐसा होता है कि हम अजनबी होते हैं, हमको कोई वहाँ जानता नहीं है, तो अचानक से हम कोई अपना अपने बारे में बताएंगे भी तो बहुत ईजली जो है जो लोग जो हैं उसको ज़रूरी नहीं है कि वो मुझ हमसे हम हमें बता दें या हमसे उसको शेयर कर सकें। तो ये था असहभागी जो था निरीक्षण, उसके कुछ डिमेरिट्स। अब हम देखेंगे कि जो सहभागी और असहभागी जो निरीक्षण है उसमें उसमें अंतर क्या है, डिफरेंसेस क्या है असहभागी निरीक्षण और सहभागी निरीक्षण। और कभी-कभी यह प्रश्न भी आता है, कभी-कभी तो सहभागी निरीक्षण, निरीक्षण के अंतर्गत सहभागी निरीक्षण के बारे में बताएं, या तो कभी-कभी इन दोनों में डिफरेंसेस जो हैं वो पूछे जाते हैं, तो आपके लिए ये, ये इम्पोर्टेंट होगा जानना। वैसे तो मैंने सेपरेटली दोनों के बारे में आपको बताया है, लेकिन यहाँ हम एक सामूहिक रूप से इन दोनों के में जो अंतर है, बेसिक जो अंतर है, उसका अध्ययन करेंगे। तो पहला जो अंतर है, सहभागी निरीक्षण जो होता है वो निरीक्षण वह प्रकार है जिसमें अनुसंधान जो करता है स्वयं उस समुदाय में जाकर निरीक्षण बस जाता है, उसका अध्ययन करता है। इसके ठीक विपरीत जो होता है असहभागी निरीक्षण में अवलोकनकर्ता जो होता है उस समुदाय में जाकर बसता नहीं है, अपितु कभी-कभी आवश्यकता पड़ने पर जो है वह जाकर तटस्थ दर्शक के रूप में जो है वो सूचनाओं को एकत्रित करता है या निरीक्षण करता है। तो ये इसका पहला जो हाँ, मतलब इस इसके में अंतर जो है वो है। दूसरा अंतर है, सहभागी निरीक्षण में अनुसंधानकर्ता ना केवल जाकर उस समुदाय में बस जाता है, अपितु उसकी एक अभिन्न इकाई, उसकी एक अभिन्न इकाई भी बन जाता है। उस रूप में समुदाय के समस्त क्रियाकलापों में, उत्सवों में, संस्कारों में आदि में भाग लेता है। परंतु असहभागी निरीक्षण में जो निरीक्षण करता है वह बाहर का आदमी ही बना रहता है, मतलब वह समुदाय के जो क्रियाकलाप हैं उनका जो है प्रत्यक्ष जो है उसमें भाग नहीं ले पाता है। तो दूसरा इनमें जो अंतर है वो यह है कि एक तो डायरेक्टली उसके समुदाय का हिस्सा रहता है तो उसके उसमें उसका गहन अध्ययन जो है वो कर पाता है, सूक्ष्म निरीक्षण कर सकता है, सभी क्रियाकलापों को देख सकता है, लेकिन वहीं दूसरी ओर जो है वो जो है वो नहीं कर सकता है, मतलब वो चूँकि बाहर से ही उसको ऑब्जर्व कर सकता है। तीसरी जो इसमें तीसरा जो अंतर है, सहभागी निरीक्षण में समुदाय के जीवन के गहरे स्तर में पहुंचकर उसका गहन अध्ययन, आंतरिक एवं सूक्ष्म अध्ययन करना संभव होता है। इसके विपरीत असहभागी निरीक्षण के द्वारा सामुदायिक जीवन के केवल बाह्य पक्षों अर्थात ऊपर ही ऊपर दिखाई देने वाले वाली घटनाओं का जो है वो अध्ययन करता है आदमी। मीन्स डीप में जाके नॉलेज नहीं हो, अध्ययन जो है वो शोध करता है, नहीं कर पाता है। उसके बाद जो इसकी अगली जो वो विशेषता है वह यह है कि सहभागी निरीक्षण के द्वारा एक समुदाय या समूह के गुप्त पक्षों को, जो उसका पर्सनल जो चीज़ें होती है, गुप्त पक्षों के के संबंध में भी जानकारी प्राप्त की जा सकती है। जबकि दूसरी तरफ असहभागी निरीक्षण में जो है वो अध्ययनकर्ता एक अजनबी होने के कारण से जो उसकी गुप्त चीज़ें हैं, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं और गुप्त चीज़ें हैं, उन चीज़ों को नहीं जान पाता है। अगली जो इसकी इसमें जो अंतर है वो यह है कि सहभागी निरीक्षण में अनुसंधान जो करता है स्वयं ही विभिन्न सामाजिक परिस्थितियों परिस्थितियों में बार बार भाग लेता है। अतः संकलित सूचनाओं की शुद्धता की परीक्षा करने का अवसर उसे कई बार मिलता है। पर असहभागी निरीक्षण में निरीक्षणकर्ता चूँकि कभी-कभी समुदाय में जाता है तो सूचनाओं की शुद्धता की परीक्षा करने में इसको कम अवसर मिलते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि सहभागी में चूँकि उस समुदाय का वो हिस्सा रहता है तो हर एक चीज़ पर, हर एक घटना पर, हर एक चीज़ को वो देख सकता है, जान सकता है। लेकिन जो उसके विपरीत जो असहभागी जो है वो तो एक सर्टेन टाइम पे जाएगा कि इस समय पे गया, उसमें कुछ पूछा, तो कोई ज़रूरी तो नहीं है कि उस समय जो वो सूचना ले रहा है वो उस उस घटित घटना घटी हो, हो सकता है वो घटना पहले घटी हो, उसके बारे में कुछ जानकारी लेने वो जा रहा है, तो उस घटना को जो जब वो देखा ही नहीं है खुद से, तो उसको जो लोग बोलेंगे उनसे जो सुनेगा तो उसी चीज़ को वो उसको एब्जॉर्ब कर सकता है। तो इस तरह से जो एक्चुअल चीज़ें हैं वो उसको उस संग्रहित करने में उसको थोड़ी सी कठिनाई आती है। अगली जो इसकी अगला जो इसमें अंतर है वो ये है कि सहभागी निरीक्षण में चूँकि अनुसंधानकर्ता सामुदायिक जीवन में घुल मिल जाता है और वहाँ के लोगों को जान यह जानने नहीं देता है कि उसका अध्ययन किया जा रहा है। क्योंकि वो क्या होता है, वो ये कह के तो जाता नहीं है कि हम आए हैं आप पर रिसर्च करने, वो तो जस्ट एक फैमिली मेम्बर की तरह होता है, परिवार का सदस्य होता है, समूह का सदस्य बनकर जाता है। तो वो जो लोग हैं वो उसको मतलब अपना कर और उससे हर चीज़ शेयर कर सकते हैं। लेकिन जब हम पहले ही बोल देंगे कि अनुसंधान करता है, हम रिसर्च करने आए हैं, तो इसमें बनावटीपन होना बहुत स्वाभाविक है। लोग जो एक्चुअल बातों को छुपाकर कुछ मतलब उसमें उसके नकारात्मक चीज़ को ना बता के सकारात्मक चाहेंगे तो हो सकता है चीज़ों को बताएं।
ठीक है, क्योंकि उनको लगेगा कि हो सकता है कि ये लोग बाहर जाकर हमारे इस समुदाय के बारे में कुछ नकारात्मक चीज़ें लिखें या पढ़ें। बहुत सारे सारी बातें उनके दिमाग में चलती हैं। तो इसलिए जो है वो हमें जो इसमें जो अंतर होता है वो मिलता है कि इसमें हमें एक्चुअल जो फैक्ट्स है वो हमें ठीक से नहीं मिल पाता है। और जो अंतिम इसमें अंतर है इन दोनों में कि जो जैसा कि मैंने बताया कि ये जो है सहभागी जो निरीक्षण है उसमें पैसे और समय धन दोनों की खर्च ज़्यादा होती है, क्योंकि हमें ये ज्ञान नहीं होता, पता नहीं होता कि कब तक हमें वहाँ रहना है और कब तक हमें सूचनाएँ प्राप्त होंगी, तो इसलिए उसमें काफ़ी समय और धन दोनों ही खर्च हो जाते हैं। इसके ठीक विपरीत जो है असहभागी जो निरीक्षण है उसके अंतर्गत जो है वो धन और समय दोनों की जो है वो का जो कम जो है वो लगता है। तो ये था इसके बारे में कि कम जो है वो पैसे इसमें जो है लगते हैं। तो ये कुछ सहभागी तथा असहभागी जो निरीक्षण है उनके, उनमें क्या डिफरेंसेस है इसकी चर्चा हमने की। अब है कि हम निरीक्षण जो विधि है, जो ये टेक्निक्स है, डाटा कलेक्शन करने की जो टेक्निक है, निरीक्षण जो है, Observation विधि है, तो इसकी महत्व क्या है, इसके महत्व की हम लोग चर्चा करेंगे। तो निरीक्षण प्रविधि जो है के गुणों एवं महत्व के विषय में आज संभवतः किसी भी, किसी के मन में जो है वो कोई संदेह नहीं है, क्योंकि वास्तव में सर्वप्रचलित जो है या सर्वमान्य विधि होने के नाते आजकल अनुसंधान कार्यों में इसकी उपयोगिता जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ गई है। इसके जो गुण हैं उनको, उनका अध्ययन हम करेंगे। तो इन, इसके जो मेरिट्स हैं, मतलब इस, ये जो टेक्निक्स है, जो निरीक्षण प्रविधि है, तो उस, उसका क्या महत्व है? तो इसका पहला महत्व ये है कि ये सरल एवं प्राथमिक प्रविधि है। जैसा कि कहा गया कि जो ये टेक्निक्स जो हम बहुत तरह के सोशल साइंसेस में यूज़ करते हैं, तो उसमें ये प्रारंभिक एक ऐसी टेक्निक है जिसका उपयोग सामान्यतः सभी लोग करते हैं, और चूँकि वो सबसे सरल है, आसान है, तो और जो है उसको वास्तविक जो है आपको इससे डाटा जो है वो मिल जाते हैं, तो इसलिए इस प्रविधि का जो उपयोग है वो सर्वप्रचलित एवं सर्वमान्य होती है। तो सरल और प्राथमिक प्रविधि है। निरीक्षण प्रविधि का सबसे प्रमुख गुण यह है कि यह सरल होती है और किसी भी प्रविधि में प्रायः किसी न किसी प्रकार के विशेष ज्ञान की आवश्यकता होती है। मतलब कुछ आपको सीखना पड़ता है कि कैसे करना है, लेकिन निरीक्षण एक ऐसी विधि है जिसमें आज आपको कुछ सीखने की आवश्यकता नहीं है। आप जो फील करते हैं, आप जो ऑब्जर्व करते हैं, जो भी घटनाएँ हो रही हैं या जहाँ आप हिस्सा हैं जिस समुदाय का, तो उसको फील करके मतलब आसानी से जो है वो मानव स्वभाव से ही निरीक्षण आ, मतलब उसको आसानी से जो है हम उसको निरीक्षण कर सकते हैं, क्योंकि व्यक्ति का तो शुरू से ही ये स्वभाव रहा है कि वह किसी भी चीज़ को मतलब अवलोकन देखता है, उसको निरीक्षण करता है, उसको जानने का प्रयास करता है। तो इस तरह से ये जो प्रविधि है, इसकी सबसे जो पहला जो इसका गुण है, यह बहुत ही सरल एवं प्राथमिक विधि है, प्राइमरी जो है एकदम जो टेक्निक जो है। दूसरी जो इसकी विशेषता यह है कि इसमें जो है यथार्थता और जो विश्वसनीयता है, यथार्थता और विश्वसनीयता काफ़ी पाई जाती है। निरीक्षण विधि का प्रयोग से अनुसंधान से प्राप्त हुए निष्कर्षों में अत्यधिक यथार्थ एवं विश्वसनीयता होती है, क्योंकि इसमें अशुद्धियाँ, इनमें अशुद्धियाँ जो होती हैं वह बहुत ही कम देखने को मिलती हैं। इस प्रविधि के द्वारा सूचना तथा अन्य प्रविधियों द्वारा प्राप्त की गई सूचनाओं से कहीं ना कहीं जो जो और भी टेक्निक्स जो हैं, जैसे कि क्वेश्चनायर है, जैसे कि इंटरव्यू है, तो इन सब विधियों से सबसे ज़्यादा जो ये कारगर जो है ये विधि साबित होती है और इसमें जो है हम आ, सही जो है जो डाटा जो है उसको कलेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद इसकी जो तीसरी विशेषता है वह यह है कि प्रकल्पना का जब हम निर्माण करते हैं, जब हाइपोथेसिस जब हम फॉर्म करते हैं, निर्माण करते हैं, तो जो पर परिकल्पना होती है, प्रकल्पना, उपकल्पना जिसको कहते हैं, में निरीक्षण विधि का अत्यधिक सहायक होती है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा करती है। निरीक्षणकर्ताओं कर्ता जो होते हैं अनेक घटनाओं का निरीक्षण करता रहता है और इस प्रकार उसका अनुभव जो है वो बढ़ता रहता है। कहने की आवश्यकता नहीं है कि अनुभव का स्रोत जो है वो परिकल्पना का निर्माण में मुख्य, जितना भी हमें हमें अनुभव, हमें ज्ञान होगा, हम उतनी उतना अच्छी जो है वो पर, प्रकल्पना या उपकल्पना कर सकते हैं या अपना हाइपोथेसिस जो है वो फॉर्म कर सकते हैं, बना सकते हैं। क्योंकि जिसको जितना नॉलेज होता है उसी तरह का उसका उसकी जो है वो हाइपोथेसिस जो होती है वो बनाता है। तो ये कुछ इस उसके बाद जो है अगली जो इसकी महत्व है, इसका अगला जो महत्व है वो है कि ये सर्वाधिक प्रचलित विधि है। मतलब इसमें कोई भी संदेह नहीं है कि जो निरीक्षण की प्रविधि जो होती है वह बहुत ही ज़्यादा प्रचलित पद्धति है। प्रायः प्रत्येक प्रकार के विज्ञानों में, वैज्ञानिक अनुसंधानों में इस प्रविधि का प्रयोग किसी न किसी रूप में किया जाता है, मतलब देखा जाता है, ये इसके माध्यम से शोध किया जाता है। इसकी अल, अल, अलग जो एक महत्व है वो है कि सर्वाधिक इसका जो है वो सत्यापन जो है वो सुविधा होती है, क्योंकि इसमें सहभागी और सब जो अवलोकन के माध्यम से जो है जो घटनाएँ या सूचना का जो अध्ययन हम करते हैं तो उन सूचनाओं को जो है हम पुनः जो है वो जांच कर सकते हैं। वैसी ही परिस्थितियों में हम उनकी उनका पुनर्जांच जो है वो संभव होता है और हम उसको जो है दोबारा से जो है जांच कर सकते हैं। तो ये कुछ इसके महत्व थे जो प्रविधि है ये Observation टेक्निक जो है इसके, इसकी कुछ महत्व है। इसके बाद जो है जैसे कि हम लोग ने देखा कि निरीक्षण प्रविधि जो है कि कुछ बहुत सारी सीमाएं भी हैं। सीमाएं जैसे कि हैं कि निरीक्षणकर्ता का जो जो है वो पूर्वाग्रह या मिथ्या से वो की ओर झुकाव हो जाता है, या उनके व्यवहार में कृत्रिमता आ जाती है, आर्टिफिशियलिटी आ जाती है। तो आ, मतलब कुछ चीज़ें इसमें हैं ऐसी जो आ, कुछ सीमाएं हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ अवगुण हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो ये जो प्रविधि है ये सब शोध में सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली प्रविधि है। चाहे वो समाज समाज सामाजिक विज्ञान हो या कोई भी विज्ञान हो, उसमें निरीक्षण जो है जो प्रविधि का इस्तेमाल जो है वो सर्वाधिक जो है वो होता है। तो निरीक्षण जो प्रविधि है का सामाजिक अनुसंधान में एक अपना अलग उल्लेखनीय स्थान जो है वो स्थान और महत्व है। और विशेषकर जो है समाजशास्त्री अध्ययनों के क्षेत्र में निरीक्षण प्रविधि से अधिक सरल, विश्वसनीय, निरंतर निरंतर उपयोगी एवं सत्यापन सुविधा प्रदान होता है आ, करने वाला और कोई प्रविधि जो है वो नहीं है। बहुत ईजिली जो है हम इससे सरल सुविधा और निरंतर उपयोगी सत्यापन सुविधा जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। और इसके बाद धीरे धीरे आने वाले समय में इसका जो है और भी इसके टेक्निक्स का विकास हो रहा है जो समाजशास्त्र के लिए उपयोगी हो सकता है। तो ये था हमारा आज का क्लास, जिसमें हमने देखा कि जो डाटा कलेक्शन की जो Observation टेक्निक्स है वो क्या है और उसके क्या उसके मेरिट्स हैं, उसके बाद उसके कितने प्रकार हैं, जिसमें हमने छः प्रकारों की चर्चा की और हमने फोकस किया जो पार्टिसिपेंट और नॉन पार्टिसिपेंट Observation जो है उसके, उसका जो प्रकार है एक, इन दोनों प्रकारों की हमने चर्चा की, उनके मेरिट्स, उनके डिमेरिट्स और उनके लिमिटेशंस को देखा और फिर उन दोनों में क्या डिफरेंसेस है हमने इसका अध्ययन किया। और फिर जब Observation जो टेक्निक्स है इसका इम्पोर्टेंस क्या है इसके बारे में हमने पढ़ा, उस, उसकी लिमिटेशंस के बारे में हमने पढ़ा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। और शोध के लिए, शोध में जो हम डाटा कलेक्शन करते हैं, समस्या से संबंधित जब हम प्रदत्तों का संग्रह करने जाते हैं तो उसमें सर्वाधिक प्रचलित जो होती है वो जो प्रविधि है वह एक Observation विधि है। I hope आपको सब कुछ समझ में आया हो। अगर कुछ पॉइंट्स क्लियर नहीं हो, कोई भी डाउट्स हो, कंफ्यूजन हो आपके मन में, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी अपने प्रश्नों को रख सकते हैं। आज का क्लास हमारा यहीं समाप्त होता है।
एक नए क्लास के साथ बहुत जल्द हम दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सुरक्षित रहें, पढ़ते रहें। Good bye.